ये
क्या आप एमआईएम से चुनाव लड़ेंगे?
जिसके तरफ आप इशारा कर रहे हैं कि पुराना साथी, अगर पुराना साथी बेहतर था तो दूसरे को मौका क्यों मिला? कहीं ना कहीं पुराना साथी बेहतर नहीं था, वो पार्लियामेंट चुनाव के रूप में हो या विधानसभा के रूप में हो, वो अपना कार्यशैली जनता को दिखा चुका है। कहीं ना कहीं लोगों का उसका कार्यशैली नागवार लगा और बुरा लगा, इसके वजह से उसको सत्ता से बेदखल किया। फिर उसको अवसर कैसे मिल जाएगा? भले टिकट में अवसर मिल जाए, लेकिन जनता अवसर नहीं देगी। जनता पहचान चुकी है कि 50 साल से जो इस जोकीहाट विधानसभा में सत्तासीन है और काबिज है, कहीं ना कहीं ये जोकीहाट आज भी त्रासदी झेल रहा है, चाहे वो बाढ़ का हो या विकास का हो, कोई भी विकास जो होना चाहिए वो नहीं हुआ। अभी हम कह रहे थे कि जोकीहाट को एक तालीम का बहुत बड़ा, एजुकेशन का बहुत बड़ा हब होना चाहिए। आज भी एक बेहतर कॉलेज नहीं है, आज एक ट्रेनिंग कॉलेज नहीं है, कोई नर्सिंग इंस्टीट्यूट नहीं है, कोई मेडिकल कॉलेज नहीं है। इसलिए जनता को बेहतर सुविधा चाहिए, बेहतर विकास चाहिए, वो आज तक उसको नहीं मिला है। इसलिए हम चाहते हैं और लोगों से अपील करते हैं कि एक बार आप मौका दें, जो जोकीहाट बिहार के मानचित्र में जोकीहाट जो है वो लोगों के नज़र में बेहतर नज़र आने लगेगा। आज लोगों को सबसे घटिया और विकासहीन और कहता है सबसे गरीब जिला, कम से कम ये उस चीज़ से उभर जाएगा। मेरा ये मानना है कि एक बार वो मौका दें, फिर उसको शिकायत का मौका नहीं मिलेगा, चाहे वो किसी भी चीज़ में हो।
दोस्तों नमस्कार, मैं हूं अफरोज मासूम और आप देख रहे हैं Sachchi Baat Media. Sachchi Baat Media में हम आपको दिखाएंगे कि किस तरह से पूर्णिया लोकसभा में निर्दलीय के जीत के बाद और उसके बाद फिर रुपौली विधानसभा से निर्दलीय के जीत के बाद लोगों के मन में लड्डू फूटने लगा है और जो भी पहले से राजनीति में हैं, खास के विधानसभा के राजनीति में है, वो चाहते हैं कि हम विधानसभा का चुनाव लड़ें, तो उनके मन में जो है इस बार आशा और उम्मीदें जगी हैं कि नहीं, जनता जो है निर्दलीय भी चुनाव जिताने का मादा रखती है और जनता का ही अंतिम फैसला होता है। इस वक्त हमारे साथ हैं, इससे पहले जदयू से चुनाव लड़ चुके हैं जोकीहाट विधानसभा से और निर्दलीय भी चुनाव लड़ चुके हैं मुर्शीद आलम साहब। मुर्शीद आलम जी जो लगातार पिछले बीस लगातार पिछले पाँच टर्म से लगभग अपने इलाके के तीन पंचायत से चुनाव लड़ते हैं, दो तीन पंचायत से हमेशा जीत जीत जाते हैं। इस बार भी पति पत्नी मिलकर के दोनों पंचायत से मुखिया हैं। तो इस वक्त हमारे साथ मुर्शीद आलम है। सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में।
आपके चैनल का <clears throat> मैं स्वागत करता हूँ और ख़ास करके मैं एक संदेश देना चाहता हूँ कि आज और कल मुहर्रम है और मुहर्रम वैसे गमों का त्यौहार है। इनको सदमे में ही रह के सबको मनाने के लिए हम मनाने के लिए अपील करते हैं और मनाना भी चाहिए।
जिन जि, जिनके यहाँ परंपरागत रूप से उनके परिवार के ही लोग चुनाव जीतते चले जाते हैं, जिनके माता पिता पहले विधान विधानसभा में विधायक थे या फिर लोकसभा में सांसद थे, तो ऐसे में क्या अब लगने लगा है आप लोगों को कि नहीं हम लोग भी चुनाव जीत सकते हैं?
एक चीज़ साबित कर दिया पूर्णिया की जनता और वो पप्पू मॉडल, उसको नाम दिए हम लोग पप्पू यादव मॉडल। वो आदमी पूरे हिंदुस्तान में साबित कर दिया कि बगैर टिकट का भी चुनाव जीता जा सकता है यदि वो जनताओं का सच्चा वर्कर है, सच्चा भक्त है। एक जनता भक्त होता है नेता का, कभी कभार होता है कि नेता जनताओं का भक्त होता है। अगर वो सच्चा भक्त जनताओं का है तो बगैर टिकट का भी जिता करके पप्पू यादव मॉडल बना जा सकता है। दूसरा संदेश रुपौली में जो शंकर सिंह 2005 में मात्र छः महीना के लिए विधायक बने, उसके बाद से लगातार वो चुनाव लड़ते रहे, लेकिन टिकट पर लोगों ने उसको अवसर नहीं दिया। जब वो निर्दलीय रूप में आए, उन्हें लोग उसका जो वो पंद्रह साल बीस साल का जो तपस्या था उसको लोग फिर एक शंकर सिंह मॉडल दिए दिया और उसको आज़ाद उम्मीदवार के रूप में जिता दिया।
पप्पू मॉडल की बात आप करते हैं, पप्पू को देख करके सब लोग जो है चुनाव मैदान में आना चाहते हैं, लेकिन पप्पू मॉडल के पीछे का जो मेहनत है, और पप्पू यादव कहते भी हैं कि हमने जो है जो भी बाप दादा की संपत्ति मिली थी उसको बेच बेच के हम जनता के पीछे मेहनत कर रहे हैं, तो यहाँ के जो लोग हैं वो तो ज़मीन अभी खरीद ही रहे हैं, तो फिर वो बेच पाएंगे जनता के लिए?
ऐसी बात है कि माननीय सांसद पप्पू यादव जी ये कह रहे हैं, ऐसा लोगों को एहसास भी होता है कि अपनी जगह ज़मीन बेच करके वो मेहनत किए, आज लोग उसे निर्दलीय के रूप में सांसद भी बना दिया। रही बात कि हम लोग भी विधानसभा के लिए 2005 से प्रयासरत हैं। जब हम परिसीमन में सिकटी में थे, निर्दलीय के रूप में चुनाव लड़े और लोग पहली बार चुनाव लड़ने पर भी आज़ाद उम्मीदवार के रूप में तेरह हज़ार वोट दिया हमको। तभी से हम लोग जनताओं के बीच हैं, उनके सेवा कर रहे हैं, चाहे वो दिन रात जो भी उनको सेवा की ज़रूरत पड़ती है। और मुझे जब एहसास होता है कि अभी मेरी ज़रूरत है उनको, तो पहुंच करके उनका सेवा करते हैं।
और मुझे पूर्ण विश्वास है कि वो सेवा का फल मिलेगा।
लगातार आपने अभी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि जोकीहाट विधानसभा में एक परिवार का ही वर्चस्व है और वही परिवार लगातार जो है जोकीहाट का नेतृत्व करते आ रहा है, तो क्या जनता आपको क्यों मौका दे 2025 में?
कई बातों में आज प्रेस रिपोर्टर का जो मैंने ये दिया है, बाइक दिया है, उसमें बोल दिया हूँ। मौका इसलिए दिए दें लोग मुझे कि जो 50 साल का जो बात करता है कि 50 साल से जो इस जोकीहाट विधानसभा में सत्तासीन है और काबिज है, कहीं ना कहीं ये जोकीहाट आज भी त्रासदी झेल रहा है, चाहे वो बाढ़ का हो या विकास का हो, कोई भी विकास जो होना चाहिए वो नहीं हुआ। अभी हम कह रहे थे कि जोकीहाट को एक तालीम का बहुत बड़ा, एजुकेशन का बहुत बड़ा हब होना चाहिए। आज भी एक बेहतर कॉलेज नहीं है, आज एक ट्रेनिंग कॉलेज नहीं है, कोई नर्सिंग इंस्टीट्यूट नहीं है, कोई मेडिकल कॉलेज नहीं है। इसलिए जनता को बेहतर सुविधा चाहिए, बेहतर विकास चाहिए, वो आज तक उसको नहीं मिला है। इसलिए हम चाहते हैं और लोगों से अपील करते हैं कि एक बार आप मौका दें। जो जोकीहाट बिहार के मानचित्र में जोकीहाट जो है वो लोगों के नज़र में बेहतर नज़र आने लगेगा। आज लोगों को सबसे घटिया और विकासहीन और कहता है सबसे गरीब जिला, कम से कम ये उस चीज़ से उभर जाएगा। मेरा ये मानना है कि एक बार वो मौका दें, फिर उसको शिकायत का मौका नहीं मिलेगा, चाहे वो किसी भी चीज़ में हो।
अब तो ऐसा लग रहा है कि 2025 में नीतीश कुमार जोकीहाट से अपने पुराने साथी को याद कर रहे हैं और आरजेडी में सिटिंग विधायक हैं, तो नीतीश कुमार क्या लगता है कि फिर मतलब पुराने से नए में कन्वर्ट होंगे, देंगे आप लोगों को? क्योंकि आप लोग तो कार्यकर्ता हैं उनके, लगातार पार्टी के लिए काम भी कर रहे हैं।
देखिए, हम लोग जदयू के एक पॉलिटिकल वर्कर हैं। एक वर्कर होता है, एक राजनीतिक वर्कर होता है। हम लोग राजनीतिक वर्कर हैं, तो हम लोग तो ये सोचेंगे कि वो मौका दें जो एक बार मौका दिए थे। यही बात आज बीमा भारती की जो 25 साल से विधायक थी, लोग साबित कर दिया ना कि आप टिकट नहीं भी दीजिएगा, क्योंकि फैसला जनता को करना है, मतदान जनता को करना है, भला बुरा जनता को देखना है, कौन कर्मठ है, कौन काम कर सकता है, जनता को देखना है। आज जिसके तरफ आप इशारा कर रहे हैं कि पुराना साथी, अगर पुराना साथी बेहतर था तो दूसरे को मौका क्यों मिला? कहीं ना कहीं पुराना साथी बेहतर नहीं था, वो पार्लियामेंट चुनाव के रूप में हो या विधानसभा के रूप में हो, वो अपना कार्यशैली जनता को दिखा चुका है। कहीं ना कहीं लोगों का उसका कार्यशैली नागवार लगा और बुरा लगा, इसके वजह से उसको सत्ता से बेदखल किया। फिर उसको अवसर कैसे मिल जाएगा? भले टिकट में अवसर मिल जाए, लेकिन जनता अवसर नहीं देगी, जनता पहचान चुकी है। हमको मियाँपुर पंचायत और कुजरी पंचायत, भरतभट्टा पंचायत के रूप में 25 साल का अवसर मिला है। मैं मानता हूँ कि जो सेवा, बेहतर सेवा मैंने यहाँ के लोगों को दिया है, वो सेवा मेरा पूरे विधानसभा में गूंजेगा। जो मैंने यहाँ विकास किया है, उसकी रोशनी फैलाया है, ये बात पूरे विधानसभा में गूंजेगा। और जो मियाँपुर की जनता मुझे 25 साल से जो इज्जत दिया है, मैं इसको कभी जीवन भर नहीं भुलाया सक, भुला सकता हूँ। जो इज्जत यहाँ के तीनों पंचायत लोगों ने मुझे बख्शी है, हमारा कोई भी परिवार का सदस्य ये कर्ज अदा नहीं कर सकता है। मैं यहाँ के लोगों का ऋणी हूँ। ये
क्या आप एमआईएम से चुनाव लड़ेंगे?
मौका मिलेगा तो लड़ेंगे भी। हम नीतीश कुमार के सिपाही हैं, लेकिन अगर कोई लेफ्टिनेंट जनरल है, हम तो चूँकि जनरल सिपाही हैं, अगर उसको लगेगा कि ये आदमी नहीं दूसरा आदमी को, जो रिटायर कोई आदमी है उसको अगर वो बिठाना चाहेंगे तो हम तो अभी जवान हैं तो मौका दूसरे से लेंगे।
अच्छा, मतलब कि अगर जदयू से, अगर जिस पार्टी में आप हैं वहाँ अगर किसी तरह से आपको मौका नहीं मिल रहा है तो आप कहीं से भी चुनाव लड़ने के लिए तैयार हैं।
देखिए, असदुद्दीन ओवैसी साहब हमको अवसर दिए थे, भले उसके मन में जो बात आई कहीं वो गलतफहमी का शिकार भी हुए, इस बात का वो अभी पछतावा उसको है कि मुझे मुर्शीद आलम को ही लड़ाना था। आज उसका खामियाजा वो भुगत रहे हैं कि एक शाहनवाज को लड़ा करके मेरा जो पार्टी था बिहार में वो बहुत अल्पमत में आ गया और एक आदमी को मौका देने पर चार और यानी तीन और लेके चला गया, तो पांच था तो अकेले रह गया, चार लेके चला गया। इसका खामियाजा वो भुगत रहे हैं। कहीं ना कहीं उसके मन में होगा कि पुनः उस आदमी को मौका दें और जिस आदमी ने ये मेरी टिकट पर चुनाव जीता उसको पराजित करने का उसको कहीं ना कहीं बदला लेने के मन में होगा।
हाँ, आप देख रहे थे Sachchi Baat Media. हमारे साथ जुड़े रहिए। Sachchi Baat Media के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए, फेसबुक पेज को फॉलो करिए, ताकि असली बिहार के असली मुद्दे हम आप तक पहुंचाते रहें। धन्यवाद।